इसी तरह से एक वेग है प्यास प्यास एक बहुत बड़ा वेग है बागवट जी कहते हैं कि जब प्यास लग रही है पानी जरूर पीजिए रोकिये मत प्यास को लेकिन पीने का तरीका है वो ध्यान रखे सिप सिप करके पीना बहुत तेज प्यास लगे तो भी सिप सिप करक यही पीजिए जल्दी जल्दी पानी कभी भी पीने की कोशिश मत करें और वो कहते हैं कि यह जल्दी पानी पीने का तरीका है ना इसमें से दो बीमारियां बहुत होंगी एक जिसको आधुनिक भाशा में कहते हरनिया बागवट जी ने उसको कहा है आथ का उतरना आज की बीमारी है एपंडिसाइटेस पानी को जल्दी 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 पीने में ये दो बीमारियां सबसे ज़्यादा हरनिया एपंडिसाइटेस और अगर उम्र बढ़ गई है आपको उम्र बढ़ गई माने साथ वर्ष के ऊपर और आप पानी इसी तरह से जल्दी जल् प्रप्लम आ सकते हैं। इसलिए पानी हमेशा पीने का नियम ध्यान रखिए सिफ-सिफ। लेकिन जब भी प्यास आए तो पानी पीजिये प्यास को रोकिये मत। एक ही जगे उन्होंने कहा है कि बिना प्यास के पानी पीजिये। वो सबेरे का है। उशापान के पानी की जो बात उन्होंने कही है कि सबेरे का समय ब्रह्मु महूर्त का समय ब्रह्मु महूर्त हमेशा सूरियो दैसे डेड़ घंटे पहले का माना जाता है तो ब्रह्मु महूर्त का समय जरूर पानी पीजिए बिना प्यास के वही एक समय उन्होंने कहा है कि बि अगर खाने के तुरंद बाद प्यास लगी है तो चाच पीकर मठा पीकर दूद पीकर या जूस पीकर प्यास बुझाई और डिड़ गंटे के बाद आप पानी पीकर प्यास बुझाई तो प्यास एक वेग है इसको रोकिये मत नहीं तो क्या होगा प्यास रोकने से लगबग उन्होंने सूची बनाई ये 58 रोग है अगर प्यास रोकी आपने जब प्यास लगी है और आप नहीं पी रहे हैं पानी तो 58 रोग आएंगे इसलिए वो कहते हैं कि ये आप कभी मत करिये अच्छा दूसरी तरफ एक बात और कहते हैं कि उशा पान के समय को छोड़कर बाकी किसी भी समय में जबरजस्ती पानी पीएंगे तो भी तकलिफ आने वाली हर जगे वो कहते हैं मत दिमार्गी रहिए ना इधर जाईए ना ज तो हमेशा बैठ के ही पीजिए खड़े खड़े पानी पीने को पूरी तरह से निशेद किया उनों ने हमेशा बैठ के पानी पीजिए और बैठने के दो तरीके सबसे अच्छे हैं उकडू बैठना गाय का दूद निकालने वाले आसन में बैठना नहीं तो ऐसे बैठना ज मैंने आपको बता दिया ऐसे आलती पालती मारके कुरसी पर बैठ जाएए फिर पीजिए